Hello dear learners, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं सभी लोग स्वस्थ होंगे और अपनी पढ़ाई अच्छे से कर रहे होंगे। चलिए शुरू करने से पहले कुछ शुरू करते हैं। क्विट्स आप लोगों को बताते हैं कि पेन चेंज पीपल, कि लोगों को पेन में कैसे चेंज चेंजेस होना चाहिए। देखा, पेन चेंज पीपल, उसके बारे में बताते हैं कि life will test, life will test you just before it will bless you, just before it will bless you. हम बताते हैं जो क्विट्स बोलते हैं उन्हें ध्यान से सुनना है और आपको कॉपी में नोट डाउन भी करने हैं, ठीक है, आपके बेनिफिट भी उसमें होगा। हमने क्या बोला है कि life will test you just before it will bless you. इसी क्वेट्स के साथ मैं अभी आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल ASEC ENGLISH पर हार्दिक स्वागत, वंदन, अभिनंदन करता हूं। तो कैसे हो मित्रों, आशा करते हैं सभी लोग स्वस्थ होंगे। चलिए आज इंग्लिश में आपकी आज CGL TIER-2 का प्रैक्टिस क्लास है, जिसका LECTURE 06 से 5 क्लासेस आप लोगों की आ, आ चुकी हैं। रोज रात 8 बजे आपके अपने चैनल ASEC ENGLISH हम आपको क्लास, क्लास प्रोवाइड कराते हैं अंडर गाइडेंस Abhay Somvanshi. देखिए कितनी क्लासेस आ चुकी हैं, 5 आ चुकी हैं। जिन्होंने अभी तक वो 5 क्लास नहीं देखी, सारे लोग वो 5 क्लास देख लीजिए। उधर आप लोगों की 8 क्लास मास्टर प्रैक्टिस सीरीज की आ चुकी हैं, वो आप लोगों को 100% देखनी, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। उसके पहले 10 क्लास आपकी ASEC_FOUNDATION_BATCH की आ चुकी हैं, उसमें आपको 100% बहुत कुछ सीखने मिलेगा। देखिए जल्दी ही हम कुछ एसेक पर नई चीज लेने वाले आने वाले हैं, तो थोड़ा इंतजार करिए कि क्या लाते हैं, देखना या बहुत ही जल्दी लाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर लिखा है आपका सीजीएल, सीजीएल 2020 का TIER-2 का है, उसका हम स्पेशल प्रैक्टिस सेशन ये है कि इसमें हम स्पेशल क्वेश्चंस उठाते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस उठाएंगे जिस पर हमें कॉन्सेप्ट भी हमारा रिवाइज हो जाए, क्वेश्चंस भी हमारे हो जाएं। इनसे देखने, इन्हीं के आधार पर ही, बेस को आधार मानकर इसी के आधार से हमारे प्रश्न हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। हुबहू आपको इस तरीके के प्रश्न देखने को मिलेंगे। कॉपी में क्वेश्चन को नोट डाउन करना है, जो कॉन्सेप्ट बताते हैं उसको नोट डाउन करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस स्पेशल प्रैक्टिस सेशन आज आपका किसका है? स्पेशल प्रैक्टिस सेशन आपका किसका है? आपका CDS के 2014 के हमने क्वेश्चंस उठाए हुए हैं आज, क्योंकि कल में भी था, इसके नेक्स्ट में भी यही है, क्योंकि इसके जो क्वेश्चंस बचे हुए थे वो हमने उठाए हुए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए ऊपर दिखा होगा, क्या दिख रहा है आपको कि आपको हम बताएंगे इंग्लिश में कॉन्सेप्ट बताएंगे और यूज बताएंगे। यहाँ पर लिखा है कि improve the underline part of the sentence if needed. उसमें इंप्रूव करना है आपको, जिस जहां पर भी अंडरलाइन दिया गया है, जिस पार्ट में जिसमें अंडरलाइन दिया गया है उस सेंटेंस को इंप्रूव करना है। If needed, अगर आप सकता है, आप सकता नहीं है तो नो एरर भी लगा सकते हैं यहाँ पर।
चलिए आशा करते हैं बात समझ में आई होगी। अगर बात समझ में आई है तो चलिए हमें जल्दी से बताने की, जहां पर लिखा है कि fewer rainfall means less traffic accidents according to the expert report on highway safety. बहुत इंपॉर्टेंट बात है। ऑप्शन अगर आपको नहीं पता है तो आपको जानकारी हम आज कराते हैं। किसकी जानकारी आपको होनी चाहिए, देखिए हम आपको जानकारी कराते हैं। जानकारी कराने के लिए यहां पर जो लिखा है रेनफॉल, कैसा नाउन बच्चों? अनकाउंटेबल नाउन। एक्सीडेंट कैसा नाउन आपका? काउंटेबल नाउन। ये कैसा नाउन है? Countable noun. यहाँ पर जो डिग्री दी गई है वो आपकी कॉम्परेटिव डिग्री दी गई है। अब ध्यान रखना, यहाँ पर हम बताते हैं कि लिटिल, आपका जो लिटिल होता है एल आई डबल टी, इसकी कॉम्परेटिव डिग्री अगर नहीं पता हो तो क्या होती है? लेस होती है। इसकी आपकी कॉम्परेटिव डिग्री क्या होती है? लेस होती है। इसी की कॉम्परेटिव डिग्री क्या है? लेस है। अब जब लिटिल आपको पता होना चाहिए बच्चों, लिटिल आपको पता है कि लिटिल जब भी लगता है इसके बाद में नाउन अनकाउंटेबल नाउन आता है। इसका मतलब है कि इसके बाद जो नाउन आएगा अनकाउंटेबल नाउन है, तो यहाँ पर लिटिल का प्रयोग नहीं होगा। अब देखिए एक वर्ड होता है फ्यू, उसी की कॉम्परेटिव क्या होती है? फ्यूअर। क्या है? फ्यू। इसके बाद में आपको पता होगा कि इसके बाद में जो भी आता है प्लूरल काउंटेबल नाउन आता है हमेशा। देखिए कैसा नाउन आता है हमेशा? प्लूरल काउंटेबल नाउन आता है। जो एक्सीडेंट्स है वो आपका प्लूरल काउंटेबल नाउन है। ध्यान से बात सुनना, इसका मतलब है कि एक्सीडेंट्स की जगह पर हमें फ्यूअर लिखना है और रेनफॉल की जगह हमें पर लेस लिखना है। इसका मतलब कौन से आंसर में है? यहाँ पर दिख रहा है कि यहाँ पर तो ये गलत है और नो इम्प्रूवमेंट भी गलत है। यहाँ पर ये लिखा है फ्यूअर ट्रैफिक एक्सीडेंट्स, यहाँ पर लिखा है लेस, फिर से लेस नहीं होगा, इसका मतलब बी फार भी नहीं होगा, सी भी नहीं होगा और डी भी नहीं होगा। ए फॉर आन मिलो सजना is a required answer. A for आन मिलो सजना is a required answer. तो इसका मतलब कौन सा आंसर आपका सही है बच्चों? ए आंसर सही है। Less rainfall means fewer traffic accidents, fewer traffic accidents. तो आपका ए आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा। अब ध्यान से सुनना, हम बात जो बोल रहे हैं यहाँ पर हम एक बात बोलते हैं कि लिटिल एक, ध्यान से सुनना, हम जो बोलते हैं कि लिटिल एक क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव है जिसका प्रयोग हम कंपैरेटिव डिग्री में किसके लिए करते हैं? हम लेस में करते हैं। लिटिल एक आपका क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव है। यहाँ पर देखिए जो लिटिल है इस पर हम बात कर रहे हैं अभी, यहाँ पर लिखा है लिटिल कि लिटिल एक क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव है, इसकी कॉम्परेटिव डिग्री आपकी क्या होती है? लेस है। अब जबकि यहाँ पर एक वर्ड होता है फ्यू, फ्यू लिखा है उसी का फ्यूअर होता है। फ्यू, फ्यू है आपकी, फ्यू क्या है आपकी? एक न्यूमेरिकल एडजेक्टिव है, न्यूमरल एडजेक्टिव, न्यूमेरिकल नहीं सॉरी, न्यूमरल एडजेक्टिव है। बताएंगे जब एडजेक्टिव क्लास में बताएंगे कि क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव कौन से होते हैं, जो क्वांटिटी की बात करेंगे। न्यूमरल एडजेक्टिव वो एडजेक्टिव होते हैं जो नंबर की बात करेंगे। फ्यू एक नंबर की बात करता है कि फ्यू एक आपका न्यूमरल एडजेक्टिव है जिसका कॉम्परेटिव क्या होता है, फ्यूअर होता है। इसका कॉम्परेटिव क्या होता है, फ्यूअर, क्योंकि यहाँ पर कॉम्परेटिव तो यहाँ पर भी कॉम्परेटिव। अब बात करते हैं कि लिटिल का कॉम्परेटिव लेस। अब जब चाहे लिटिल आए चाहे लेस आए, इसके बाद में हमेशा कैसा नाउन, अनकाउंटेबल नाउन। कैसा नाउन, हमेशा अनकाउंटेबल नाउन। फ्यू की कॉम्परेटिव फ्यूअर होता है, इसके बाद कैसा नाउन, हमेशा प्लूरल काउंटेबल नाउन। हमेशा कैसा नाउन, प्लूरल काउंटेबल नाउन। अगर ये जानकारी होती तो आप ए आंसर लगाते और तुरंत आगे बढ़ जाते, और जिस भी एग्जाम में क्वेश्चन अब आएगा या आया होगा तो उसमें आपको 100% पूरे मार्क्स मिलेंगे और आप आगे बढ़ जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, question number two. Question number two दिया गया, देखिए अंडरलाइन यहाँ पर भी है, अंडरलाइन दिख रहा होगा कि इंप्रूव करना है। अंडरलाइन जो दिया है सेंटेंस में, अगर आपको आवश्यकता है, लिखा है I never saw you, I never saw you at the party yesterday. चलिए आंसर बताने की कोशिश करिए, देखते हैं आंसर कौन बताने की कोशिश करता है। सबको पता है सेंटेंस के लास्ट में जब यस्टरडे आता है, सेंटेंस हमेशा आपका किसमें बनता है, किसमें बनता है, सिंपल पास्ट में। हमेशा किसमें बनता है बच्चों, बताइए किसमें बनता है? हमेशा सिंपल पास्ट में, जिसे हम कहते हैं पास्ट इंडेफिनिट। इसका मतलब पास्ट इंडेफिनिट कहते हैं तो सिर्फ और सिर्फ आपका एक ही आंसर है। कौन सा आंसर है? We for Baahubali जा रिक्वायर्ड आंसर, क्योंकि यहाँ पर नेवर दिया गया है, नेवर का निगेटिव भी करना पड़ेगा हमें, डिड not see. Do आपका होता है डू, आपका होता है डज और आपकी होती है डिड. इनके बाद में हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आती है, इनके बाद में हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही प्रयोग करते हैं। ये बात की जानकारी आप लोगों को होनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लिखा है Ajit is a bigger scholar, scholar than his brother, scholar than his brother. अब देखिए यहाँ पर हमने एक वर्ड लिखा है पीडी, यहाँ पर लिखा है हमने सीडी, यहाँ पर लिखा हमने एसडी। तो बच्चों पता होगा पी से पॉजिटिव डिग्री, सीडी से कॉम्परेटिव डिग्री, एसडी से सुपरलेटिव डिग्री। एक वर्ड होता है बिग, एक वर्ड होता है आपका बिग। बिग की कॉम्परेटिव डिग्री क्या होती है? बिगर, और इसकी सुपरलेटिव डिग्री क्या होती है? बिगेस्ट। इसकी सुपरलेटिव डिग्री बिगेस्ट। दूसरा वर्ड होता है यहाँ पर गुड, गुड की कॉम्परेटिव डिग्री, गुड की कॉम्परेटिव डिग्री बेटर, और क्या होती है? वेस्ट होती है। क्या होती है? वेस्ट होती है। यहाँ पर दो बातें लिखी, इन दोनों में क्या डिफरेंस है अभी हम बताते हैं। पहले पर सेकंड पर। जब कभी भी बिग या बिगर या बिगेस्ट में से हमें बात करनी पड़ती है किसी भी चीज में, जब हम किसी चीज का साइज बताते हैं आकार बताते हैं किसी चीज का, किसी चीज की हम माप बताते हैं या किसी चीज के विस्तार की बात करते हैं, तब हम वहां पर बिग, बिगर या बिगेस्ट का प्रयोग करते हैं। जब किसी पर्सन की, जब किसी पर्सन के व्यक्ति की क्वालिटी बताते हैं, मतलब उसकी योग्यता बताते हैं, उसकी कैपेसिटी बताते हैं, उसकी गुणवत्ता बताते हैं, उसकी योग्यता के बारे में हम बताते हैं, उसकी क्षमता के बारे में बताते हैं, उसकी कितनी खूबियां हैं उनके बारे में हम गुणवत्ता बोलते हैं जिसे उनकी खूबियों के बारे में बताते हैं, तो बच्चों बिगर का प्रयोग नहीं, हम गुड की कॉम्परेटिव या सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग किया जाता है। इसका मतलब यहाँ पर क्या आ जाएगा, क्या आ जाएगा यहाँ पर गुड बिगर नहीं, यहाँ पर बेटर का प्रयोग करना पड़ेगा। ए फॉर आन मिलो सजना इज अ रिक्वायर्ड आंसर। फिर से ध्यान से सुनना एक बार कि पी से पॉजिटिव, पीडी से पॉजिटिव डिग्री, सीडी से कॉम्परेटिव डिग्री, एसडी से superlative degree. Big, bigger, biggest, big, bigger, biggest, good, better, best. जब कभी भी हमें बिग का अगर प्रयोग करना पड़े सेंटेंस में, बिग, बिगर या बिगेस्ट में से, तो किसी चीज का हम आकार बता रहे हों, किसी चीज की हम माप बता रहे हों, किसी चीज की विस्तार की बात कर रहे हों कंपैरिजन में, तब हम इनमें से किसी वर्ड का प्रयोग करेंगे। अब किसी पर्सन के क्वालिटी में अगर हम उसकी योग्यता के बारे में बता रहे हैं, उसकी एबिलिटी बता रहे हो, उसकी हम कैपेसिटी बता रहे हो, कैपेसिटी बता रहे हैं, उसकी हम क्षमता के बारे में बताते हैं, उसकी हम खूबियां जिसे हम बेहतर गुणवत्ता की बात करेंगे, हमेशा गुड, बेटर, बेस्ट में से किसी को चूज करना पड़ेगा। आशा करते हैं पॉइंट समझ में आया होगा। चलिए आया होगा तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं कौन बनाने की कोशिश करता है। Whenever, whenever I saw him he has been reading the same novel. देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है, कितने क्वेश्चन आपके कहां से उठ रहे हैं बताइए बच्चे, कहां से उठ रहे हैं इतने क्वेश्चंस हैं, इतने क्वेश्चंस आपके सारे क्वेश्चंस जहां से उठ रहे हैं वो टॉपिक है time and tense, time and tense. देखते हैं यहां पर कौन से सेंटेंस में आंसर सही हो जाएगा, कौन सा आंसर सही हो जाएगा। जब कभी भी हम यहां पर देखिए दो सेंटेंस लिखे हैं, दो सेंटेंस लिखे हुए हैं आपके दिख रहे होंगे। एक लिखा है whenever I saw him he was reading the same novel, जब मैंने उसको देखा तो वो सेम रीडिंग नोवेल पढ़ रहा था। हिंदी के सेंस से नहीं जाना है। जब कभी भी दो सेंटेंस होते हैं, जब कभी भी पास्ट में हम दो सेंटेंस की एक घटना जारी हो, उसी में कोई दूसरी घटना घट जाए, ध्यान रखना पास्ट में कोई एक घटना जारी हो, when ever ऐसा ही एक घटना हो गई है, दूसरी घटना क्या थी यहां पर कि वो रीडिंग कर रहा था सेम नोवेल को। ध्यान रखना कि जब हम पास्ट में किसका प्रयोग करते हैं, पास्ट में यदि कोई घटना जारी हो तो उसी के बीच में कोई दूसरी घटना घटी तो जारी घटना के लिए हम पास्ट कंटिन्यूस का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? पास्ट कंटिन्यूस का प्रयोग करते हैं। ध्यान रखना कोई घटना आपकी थी, कोई घटना कैसी होनी चाहिए, पास्ट में होनी चाहिए।
अब उस पास्ट के घटना के में के बीच में अगर कोई घटना दूसरी घट जाए, इसे हम इंटरप्टेड एक्शन कहते हैं, तो वो एक्शन हमेशा किसमें हो जाएगी, किसमें हो जाएगी बच्चों, किसमें हो जाएगी, पास्ट कंटिन्यूअस में प्रयोग करेंगे। इसका मतलब सी फार, इसका मतलब सी फार कहो ना प्यार है, is a required answer, is a required answer. Whenever I saw him, ये तो घटना थी पास्ट की है, इसमें कौन सी दूसरी घटना घट गई बीच में, ये घटना घट गई कि मैंने उसको जाते हुए क्या देखा, सेम नोवेल पढ़ रहा था। दूसरी घटना घट गई, उस घटना को हमेशा पास्ट कंटिन्यूअस में लिखना, इस घटना को हमेशा पास्ट कंटिन्यूअस में आप लोगों को लिखना, पास्ट कंटिन्यूअस में इसको लिखना। इसका मतलब है सी फॉर कहो ना प्यार है इज अ रिक्वायर्ड आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं, जो भी क्वेश्चन हो। चलिए लिखा है, कितना अच्छा क्वेश्चन लिखा है, लिखा है I did not wait for him because he went, he went out before I arrived, before I arrived. हर जगह पास्ट की बोल वाला, यहां पर भी पास्ट, यहां पर भी पास्ट, तो यहां पर भी पास्ट, यहां पर भी पास्ट। देखते हैं इसमें कौन आंसर करने की कोशिश करेगा, देखते हैं इसमें कौन आंसर है। I did not wait for him, अब बिकॉज क्या मतलब है कि एक क्लाउज पूरा हो चुका है, अब आगे क्लाउज को लिखना है he went out before, before. अब यहां पर बिफोर के साथ जब भी कोई सेंटेंस दो वाक्य जोड़ते हैं हम, बिफोर के साथ जब भी बच्चों को दो वाक्य जोड़ते हैं, ध्यान रखना अभी हम बता रहे हैं, समझा रहे हैं, दोबारा दोबारा अच्छे से समझा दें हम कि बिफोर के साथ जब कभी भी हम कोई दो वाक्य जोड़ते हैं तो आगे वाला जो सेंटेंस रहता है बिफोर के, वो हमेशा क्या रहता है, सिंपल पास्ट में। आगे वाला कौन सा रहता है, हमेशा सिंपल पास्ट में रहता है। और जो बिफोर के पहले वाला सेंटेंस जो रहता है वो हमेशा पास्ट परफेक्ट में रहता है। इसका मतलब जब कभी भी बिफोर से, जब कभी भी बिफोर से दो सेंटेंस को कनेक्ट करेंगे, इसके बाद में हमेशा सिंपल पास्ट आएगा, इसके बाद में हमेशा पास्ट परफेक्ट आएगा। इसका मतलब है पास्ट परफेक्ट आएगा, यहाँ पर आएगा सिंपल पास्ट आएगा। कौन सा आएगा, सिंपल पास्ट आएगा। देखिए आगे सिंपल पास्ट लिखा है, पीछे सिंपल पास्ट की जगह पर हमें पास्ट परफेक्ट लिखना पड़ेगा। कौन से ऑप्शन में पास्ट परफेक्ट है, देखिए ए ऑप्शन में प्रेजेंट का परफेक्ट है, ठीक है। ए आंसर में आपका कौन सा है, प्रेजेंट परफेक्ट है। ये आपका जो ए आंसर में है उसमें तो आपका प्रेजेंट परफेक्ट है, ठीक है। और इसमें नो इंप्रूवमेंट हो नहीं सकता है क्योंकि यहाँ पर पास्ट ही पास्ट दिया है, तो एरर तो दिख रही है। अब हैड बीन आउट दिया है, हैड गॉन आउट दिया गया, दोनों पास्ट में दिख रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो दिया गया है उसके अनुसार तुम्हें लिखना है। अब तुम्हें हेड में पास्ट में क्या हो जाएगा बच्चों, पास्ट में क्या हो जाएगा, कोई बताएगा?
समझ में आया होगा क्या हमने बोल रहे हैं कि यहाँ पर अब आपके दो ऑप्शन दिख रहे हैं। दो ऑप्शन में आपका ए वाला एक ऑप्शन दिख रहा है, एक आपका ई वाला ऑप्शन दिख रहा है। अब देखिए कैसे पहचानोगे, जो यहाँ पर वर्ब की बेस फॉर्म होगी उसे तो उसमें लाना ही पड़ेगा। किसमें है? गोन में है, तो क्या हो जाएगा? We for Baahubali is a required answer, V for Baahubali is a required answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा है, क्वेश्चन लिखा है आगे आपका कि since the beginning of the term we are spending a lot of time on party, a lot of time on party. देखते हैं इसमें क्या आंसर होना चाहिए, देखते हैं इसमें क्या आंसर आपका होना चाहिए। सिंस के साथ हम पॉइंट ऑफ टाइम का प्रयोग करते हैं। The beginning एक पॉइंट ऑफ टाइम है, कोई भी पॉइंट ऑफ टाइम होगा, इसके मतलब पॉइंट ऑफ टाइम जब होगा, सामान्यतः इसमें हम कैसे टेंस का प्रयोग करते हैं। एक तरफ आपका प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस होता है, एक तरफ अगर आपका प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस है तो दूसरी तरफ आपका प्रेजेंट परफेक्ट होगा। इधर प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस, इधर कंटिन्यूअस की बात कर दी है तो इधर बच्चों आपका क्या हो जाएगा, इधर आपका प्रेजेंट परफेक्ट हो जाएगा। प्रेजेंट परफेक्ट आपके एक ही ऑप्शन में दिख रहा है, सी फॉर कहो ना प्यार है इज अ रिक्वायर्ड आंसर। जैसे हम बोल दें सिंस हिज एंगेजमेंट, ध्यान से सुनना कि since his engagement he has spent a lot of money on his would be wife, would be wife. चलिए हम एक सेंटेंस में लिखा रहे हैं जिसे हमने लिख दिया है आपका since his engagement, since in engage, engagement, आगे हमने कामा लगा दिया है, he has spent, he has spent, आगे लिखा a lot of money, a lot of money on his, on his would be, would be wife, would be wife. देखिए मान लीजिए आपका लिखा है। अब ध्यान रखना कि जब कभी भी सिंस से जुड़ेगा तो सेंटेंस में कौन सा आएगा, सबको पता है कौन सा आएगा। सिंस जुड़ा है कि तो पॉइंट ऑफ टाइम उसमें कोई दिया गया हो तो सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट में आएगा। किसमें जोड़ना पड़ेगा तुम्हें, प्रेजेंट परफेक्ट। तो यहाँ पर हैज स्पेंट आएगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, हैज स्पेंट का प्रयोग हमें करना पड़ेगा। आशा करते हैं पॉइंट समझ में आया होगा, पॉइंट समझ में आया होगा। Since his engagement he has spent a lot of money on his would be wife. Since the beginning, since the beginning, यहाँ पर जो आर स्पेंडिंग है उसकी जगह पर आपको हैव स्पेंट का प्रयोग किया जाएगा, क्योंकि जो सिंस द बिगिनिंग है इसका अर्थात इसका मतलब होता है कि since plus point of time, और since plus point of time का प्रयोग होने पर जब कभी भी वाक्य में हम सामान्यतः दो टेंस का प्रयोग करते हैं, पता होगा सबको कि या तो करते हैं present perfect, present perfect continuous या प्रेजेंट परफेक्ट का करते हैं। यहाँ पर एक ही ऑप्शन दिया गया है, उससे लगा भी देंगे जिसको भी यह बात पता है कि कैसे कैसे आते हैं। प्रीवियस वीडियो में हमने बताया था कि कहाँ पर प्रेजेंट परफेक्ट करते हैं और कहाँ पर प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस करते हैं। एक बार फिर से बोल दें, जब प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस करते हैं तो जो वर्ब आपकी एक्शन वर्ब होंगी, जो डायनेमिक वर्ब होंगी, उनका चाहे हम प्रेजेंट परफेक्ट हो चाहे प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस हो, दोनों में प्रयोग कर सकते हैं। जो वर्ब आपकी नॉन एक्शन वर्ब होती हैं, जिन्हें हम स्टेटिव वर्ब कहते हैं, उनका प्रयोग सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट परफेक्ट में करते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन में आपकी हैव लिया है, हैव एक स्टेटिव वर्ब है, इसीलिए इसका प्रयोग सिर्फ और सिर्फ हम प्रेजेंट परफेक्ट में करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, आशा करते हैं सभी पॉइंट समझ में आए होंगे। चलिए दिखा है बहुत आगे कोई आपका किसका है क्वेश्चन टैग, जिसे बोलते हैं क्यूटी। क्यूटी बोले तो क्वेश्चन टैग बोले तो एबीएस, ठंडा बोले तो कोको कोला, क्वेश्चन टैग बोले तो एबीएस। ऐसे याद रखना है आपको कि ठंडा बोले तो कोको कोला, अगर आपसे कोई बोले कि क्वेश्चन टैग तो आपको बोलना तुरंत एबीएस, क्वेश्चन टैग बोले तो एबीएस, ठंडा बोले तो कोको कोला, क्वेश्चन टैग बोले तो एबीएस, ठंडा बोले तो कोको कोला। एक बार नहीं हजार बार बोलना, हम बोल रहे हैं हमारे साथ रिपीट करो, जहां पर भी बैठे हो जैसे भी है मुंह से बात निकलनी चाहिए। ठंडा बोले तो कोको कोला, ठंडा बोले तो कोको कोला, क्वेश्चन टैग बोले तो एबीएस, क्वेश्चन टैग बोले तो एबीएस, क्वेश्चन टैग बोले तो एबीएस, ठंडा बोले तो कोको कोला, क्वेश्चन टैग बोले तो एबीएस। एबीएस मतलब इसमें आपको ऑक्सिलरी देखनी है कि ऑक्सिलरी कौन सी है, उसको आपको क्या कर देना है, बैलेंस कर देना है। बैलेंस किस किस को करोगे, सब्जेक्ट और ऑक्सिलरी को करोगे। अब यहां पर देखिए कि लिखा है कि बैलेंस का मतलब यह है कि सेंटेंस पॉजिटिव में है तो आपको निगेटिव में करना है, निगेटिव में है तो पॉजिटिव में करना है। देखिए सेंटेंस क्या लिखा है, यहाँ पर लिखा है कि your sister cooks well, sentence positive है, इसका मतलब क्वेश्चन टैग निगेटिव बनेगा। ऑक्सिलरी पकड़िए आप, ऑक्सिलरी पकड़िए, ऑक्सिलरी क्या है, इज। ऑक्सिलरी क्या है, इज। ऑक्सिलरी आपकी क्या है, इज। ऑक्सिलरी क्या है आपकी, इज। क्वेश्चन टैग में सिंगुलर देखिए आ जाएगा, यहाँ पर लिखा है ऑक्सिलरी तो इज है और बैलेंस कर दिया हमने, निगेटिव कर दिया नॉट. सब्जेक्ट यहाँ पर इट नहीं, किसका दिया गया सी, इसका मतलब है ए बी में भी है, सी में भी नहीं है, और नो इम्प्रूवमेंट इसलिए नहीं है कि हमें इसका इम्प्रूवमेंट करना पड़ेगा। जो सेंटेंस आपका यहाँ पर दिया है, जो सेंटेंस किसका है, सेंटेंस किसका है, सिंपल प्रेजेंट का है। एसपी का मतलब सिंपल प्रेजेंट, जिसे हम कहते हैं पास्ट इंडेफिनिट, जिसे हम कहते हैं पास्ट इंडेफिनिट। पास्ट इंडेफिनिट का डू और डज से बनता है, इसलिए वी फॉर बाहुबली जा रिक्वायर्ड आंसर। अब कोई बोले ठंडा बोले तो Coca Cola. Question tag बोले तो एबीएस। ध्यान रखना इस बात को, बस इसी बात से हम आगे बढ़ जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर लिखा है Dickens novel like many writers are largely autobiographical. देखते हैं कौन आंसर देने की कोशिश करता है, देखते हैं इसमें कौन आंसर देने की कोशिश करता है, देखते हैं कौन आंसर देने की कोशिश करता है। देखिए सबको पता है कि मेनी राइटर्स नहीं करेंगे। जब कभी भी हम किसी auto Dickens novel novels like many writers are largely autobiographical. अब देखिए आंसर लिखा है नो इंप्रूवमेंट है, हो भी सकता है नो इंप्रूवमेंट भी हो सकता है, आंसर सी भी हो सकता है, आंसर बी भी हो सकता है, आंसर ए भी हो सकता है। चलिए बताने की कोशिश करें कौन सा आंसर है इसमें, जल्दी बताने की कोशिश करें कौन सा आंसर है। आंसर कौन सा है इसमें? ए फॉर आन मिलो सजना is a required answer. A for आन मिलो सजना इज अ रिक्वायर्ड आंसर। किसकी बात की है हमने है यहाँ पर, हमें यहाँ पर एक प्रोनाउन की आवश्यकता पड़ेगी। जो नोवेल्स के लिए हमें प्रोनाउन पढ़ना पड़ेगा वो प्रोनाउन कैसे आएगा? प्लूरल आएगा। किसमें प्रोनाउन दिया गया है? ये पार्ट में प्रोनाउन दिया गया है। अब ये पार्ट में एक ही प्रोनाउन है सिर्फ और सिर्फ, और किसी पार्ट में प्रोनाउन ही नहीं है, तो हम और क्या कर दें? आंसर काट देंगे। और क्या कर देंगे? आंसर को हम रिमूव कर देंगे। मतलब ए फॉर आन मिलो सजना इज अ रिक्वायर्ड आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने पर हमें बताना है क्वेश्चन नंबर जो भी हो बहुत ही इजी है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर आगे क्या लिखा है कि she was as pretty as if not prettier than any other girl at the party. Prettier than any other girl at the party. चलिए बताने की कोशिश करें ये क्वेश्चन में कहाँ पर एरर है। देखते हैं इस क्वेश्चन में कहाँ पर एरर है। She was very pretty, she was, she was pretty, she was the prettiest. अब देखिए यहाँ पर लिखा है, जब कभी भी अगर आंसर लगाने की कोशिश करेंगे, यहाँ पर लिखा है शी वाज प्रेटी, आगे लिखा है प्रेटर, ये मतलब डिग्री कैसी है? सीडी की है। इसका मतलब कंपैरिजन तो होगा। अगर कंपैरिजन होगा तो आंसर ए आंसर बी कभी नहीं हो सकते। अगर कंपैरिजन होगा तो आंसर ए आंसर बी कभी नहीं हो सकते जीवन में, या तो सी होगा या फिर नो एरर होगा। यहाँ पर जब कंपैरिजन हम कर रहे हैं तो कंपैरिजन यहाँ पर सही है, इसीलिए यहाँ पर हमें सुपरलेटिव डिग्री की भी आवश्यकता नहीं है, इसीलिए यह है नो इम्प्रूवमेंट। आंसर क्या हो जाएगा? D for Dev Sinha is a required answer. अगर ये आंसर आपका सही है, इसमें ज्यादा आपको अगर कोई लग रहा हो तो आप अपना कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा है कि नेवर, बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही उम्दा सवाल है। चलिए बताने की कोशिश करें, बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है, बहुत ही अच्छा। Never I have seen such breathtaking scenery. Scenery, कभी भी सीनरी में आई ई एस नहीं लगाते, ना सीनरीज करते हैं, ना हम आ सीनरी बोलते हैं। इनका जे ए बर्ड जो होते हैं वो एज इट इज बर्ड रहते हैं। अब हम तुम्हें बात बताते हैं, यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात है कि जब कभी भी हमारे पास सेंटेंस आते हैं, नेवर आ जाए आपका, आपका सेंटेंस में क्या आ जाएगा? नेवर आ जाए। नेवर के बाद में आपका हार्डली आ जाए, हार्डली के बाद में आपका स्कार्सली आ जाए, आपका स्कार्सली आ जाए और आपका रेयरली आ जाए, आपका रेयरली आ जाए, आपका सेल्डम आ जाए और नो सुनर, नो सुनर आ जाए। ठीक है, ध्यान रखना जब कभी इनसे वाक्य शुरुआत होते हैं, ध्यान रखना कौन कौन से वर्ण हैं आपका, नेवर है, हार्डली है, स्कार्सली है, रेयरली है, बेयरली होता है, सेल्डम होता है और नो सुनर होते हैं, नो सुनर होते हैं। कितने वर्ड्स हैं? हार्डली है आपका पहला, सबसे पहला वर्ड हमने लिखा है नेवर है, दूसरा वर्ड हमने लिखा हार्डली है, तीसरा स्कार्सली है, चौथा रेयरली है, सेल्डम है और नो सुनर है। कितने हैं? नो सुनर है। ध्यान रखना इनसे जब कभी भी वाक्य शुरुआत होती है तो इन्हें हम इन्वर्जन का प्रयोग होता है। इनमें कैसा प्रयोग होता है? इन्वर्जन का प्रयोग होता है। किसका प्रयोग बच्चों होता है? इन्वर्जन का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग करते हैं हम? इन्वर्जन का प्रयोग करते हैं। चलिए सही से लिखते हैं, किसका प्रयोग करते हैं हम? इन्वर्जन का प्रयोग करते हैं। इनके साथ जो हम लिखते हैं बच्चों तो किसका प्रयोग किया जाता है? इन्वर्जन का प्रयोग करते हैं। इनके साथ हम इन्वर्जन का प्रयोग करते हैं। इन्वर्जन क्या होता है आपको सीधे सीधे आसान भाषा में समझना है कि इन्वर्जन में जो आपकी वर्ब होती है वो सब्जेक्ट के पहले उठ के चली जाती है और कुछ नहीं होता है। जो आपकी वर्ब है, यहाँ पर वर्ब मतलब ऑक्सिलरी वर्ब है, सारी वर्ब नहीं, जो आपकी ऑक्सिलरी वर्ब होगी वो सब्जेक्ट के पहले उठ के चली जाएगी। इन वर्ड के बाद में जो भी वर्ड, जो वर्ब लिखी होगी सब्जेक्ट वर्ब, जो वर्ब होगी वो सब्जेक्ट के पहले उठ के चली जाएगी। इसका मतलब है आंसर कौन सा इसमें हो जाएगा? आंसर इसमें सीधे सीधे अब दिख रहा होगा आपको ए फॉर आन मिलो सजना इज रिक्वायर्ड आंसर कि never, hardly, scarcely, rarely, seldom, no sooner. Never, hardly, scarcely, rarely, seldom, no sooner. जब भी ये सेंटेंस के स्टार्टिंग में बढ़ते हैं एडवर्ब होते हैं, तब इनके साथ हमें इन्वर्जन की प्रयोग करना पड़ता है। इन्वर्जन कैसा होता है? आपके दो प्रकार के होते हैं, एक सीआई इन्वर्जन होता है, एक एसआई इन्वर्जन होता है। सीआई मतलब कंप्लीट इन्वर्जन होता है, एसआई मतलब सेमी इन्वर्जन होता है। जब कभी भी सेंटेंस के स्टार्टिंग में आते हैं तो इनका इन्वर्जन किया जाता है। इन्वर्जन में आपको यही बात ध्यान रखनी है, जो वर्ब होती है उसको उठा के हमेशा सब्जेक्ट के पहले रख देना है। सब्जेक्ट के पहले वो वर्ब कैसी होनी चाहिए बच्चों? ऑक्सिलरी वर्ब होनी चाहिए। इसका मतलब आंसर इसमें ए फॉर आन मिलो सजना। चलिए हम एक आंसर आपको क्वेश्चन बोलने लिखो, never before I have seen her, never before I have seen her, Never before I have seen her. Sentence की स्टार्टिंग बच्चों नेवर से, इसका मतलब आई हैव सीन नहीं होगा, क्या हो जाएगा, हैव आई सीन, क्योंकि हमें यहाँ पर इन्वर्जन का प्रयोग करना है, जिसे हम बोल रहे हैं hardly had, hardly he had reached the station when the train started. Hardly he, hardly he had reached the station when the train started. इसका मतलब है कि यहाँ पर किसका प्रयोग करोगे, यहाँ पर बच्चों हार्डली ही हैड नहीं, क्या हो जाएगा, हैड ही का प्रयोग करना पड़ेगा। आशा करते हैं पॉइंट समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे तो खत्म हो गया, आगे नहीं बचा है कुछ, चलिए कोई नहीं। फिर देखिए यहाँ पर लिखा है कि आगे जितने सेंटेंस थे सारे हो चुके हैं। सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद है इतना सपोर्ट करने के लिए। बाकी किसी को किसी प्रकार की कोई क्वेरी चाहिए तो हमारे इस व्हाट्सअप नंबर से आप हमें संपर्क कर सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं। कॉल के लिए आपको हमने बताया है एट ए एम टू आपको एट पी एम में किसी भी टाइम हमें आप कॉल भी कर सकते हैं। बाकी ध्यान रखना व्हाट्सएप पर हमें किसी भी टाइम आप हमें मैसेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार से आपको क्वेरीज लेनी है हमें डायरेक्ट आप मैसेज करिए, किसी प्रकार की आपको क्वेरीज लेनी है, अगर आपका कोई भी डाउट है, किसी प्रकार के क्वेश्चन डाउट है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो आपका जो Telegram channel है ASEC ENGLISH by Abhay sir, आप टेलीग्राम पर जाएंगे, ऊपर सर्च करेंगे, नीचे ज्वाइन का ऑप्शन आएगा, वहां पर ज्वाइन कर लीजिए। ज्वाइन करने के बाद आप उसमें जुड़ जाएंगे और बहुत सारी इसमें PDF अपलोड की गई हैं। जो क्लास आज की हम लेते हैं इसकी PDF आपको तुरंत दे देते हैं। क्लास जैसे ही आपकी खत्म नहीं होगी, क्लास आपकी खत्म होने से पहले हम इसकी PDF आपको प्रोवाइड करा देते हैं, ठीक है। आपको PDF मिल जाएगी, PDF देखिए, PDF में सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, देखते हो आप कितने क्वेश्चन कर पाते हैं। उसके बाद आप क्लास देखिए, देखिए क्लास में आपको कोई ना कोई नए कॉन्सेप्ट मिलेंगे, नई चीजें सीखने को मिलेंगी। ध्यान रखना कि Telegram channel आप लोगों के लिए बेहद जरूरी है जुड़ना। अगर आप लोग नहीं वहां सर्च कर सकते हैं तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, वहां पर सभी की लिंक प्रोवाइड होंगी, जिस लिंक पर आप क्लिक करेंगे उसी के आप, आ, वहां पर पहुंच जाएंगे। मान लीजिए जिस लिंक पर आप क्लिक करेंगे, व्हाट्सएप के लिंक पर करोगे तो व्हाट्सएप से जुड़ जाओगे, टेलीग्राम से करोगे तो टेलीग्राम से जुड़ जाओगे। बाकी फिर आज की क्लास यहीं तक रखते हैं। चलिए फिर मिलते हैं कल इसी उत्साह और उमंग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, जीसा लेते रहिए। Thank you so much, good night to all of you.